अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel. मैं रुबीना और आज मैं आप लोगों के साथ Grill Fish की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, साथ में सैलेड की रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो आप इसको अगर वेट लॉस जर्नी पे हैं तो डिनर में खा सकते हैं, क्योंकि मैं हर वीडियो में यही कहती हूँ, अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हैं तो रात के खाने में आप जैसे कार्ब छोड़ दें, जैसे चावल रोटी खाना छोड़ देंगे, सैलेड पे या फिर फ्रूट पे आ जाएंगे तो आपका वेट लॉस धीरे धीरे होने लगेगा। तो मैंने बहुत वीडियो में यही कहा है कि मैं यही सब चीज़ें लेती हूँ। वैसे मैं इसको डिनर के लिए ही बना रही हूँ, आप इसको लंच में भी ले सकते हैं अगर लेना लेना चाहें तो। वैसे मैं डिनर के लिए ही बना रही हूँ, तो आप डिनर में इसको बना के खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और चलिए फिर इसकी रेसिपी आप लोग देख लीजिए। तो इसको बनाने के लिए मैंने फ़िश लिया है, पता नहीं कौन सी फ़िश है इसमें, क्योंकि फ़िश जैसे हम नहीं खा पाते हैं, कांटे बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ये इसमें एक कांटा बीच में होता है। वैसे हम बोनलेस मंगवाते हैं, लेकिन इसमें कांटा बहुत कम होता है। तो ये वाली फ़िश पता नहीं सिंगाड़ा होती है या पता नहीं कोई फ़िश होती है, मुझे पता नहीं। लोग मुझसे पूछते हैं कि फ़िश का नाम भी बताया करिए, तो मुझे इतनी जानकारी नहीं, तो इसलिए मैं नहीं बताती हूँ। साथ में सैलेड के लिए मैंने सब्जियाँ ली हैं, जिसमें गाजर है, टमाटर है, प्याज है, लेटस है, जिसे आप वो पत्ते वाली गोभी भी ले सकते हैं अगर ये नहीं है तो। तो पहले हम फ़िश को मैरिनेट करेंगे, उसके बाद जैसे सैलेड काटेंगे। तो मैरिनेट करके आपके पास अगर टाइम है तो रख सकते हैं। तो मैरिनेट के लिए मैंने एक नींबू ले लिया, क्योंकि ये मैंने फ़िश थोड़ी ज़्यादा ली क्योंकि बच्चे भी मेरे खाते हैं। वैसे मैं दो पीस, एक बंदे के लिए दो पीस काफ़ी है, तो इस हिसाब से आप बना सकते हैं। अगर कम बना रहे हैं तो क्वांटिटी आप कम करके चीज़ें कम कम कर सकते हैं। तो मैंने एक पूरा नींबू ले लिया है, एक चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है, और ये सरसों का पेस्ट होता है, मस्टर्ड जो पेस्ट आता है, आप घर पे भी बना के ले सकते हैं या तो मार्केट का भी ले सकते हैं। तो एक चम्मच के करीब मैंने ये भी ले लिया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, मछली में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो आपके पास हो तो डाल सकते हैं आप, नहीं हो तो फिर पीस के भी डाल सकते हैं। मस्टर्ड तो सबके पास होती है। और इसमें मैं पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ क्योंकि डिनर के लिए बना रही हूँ। मैंने जब भी बताया है कि डिनर में जैसे सॉल्ट आप अवॉइड करें, और अगर नहीं चलता है तो आप पिंक सॉल्ट ले सकते हैं, क्योंकि मेरा नहीं चलता है तो मैं पिंक सॉल्ट लेती हूँ। और साथ में थोड़ी सी लाल मिर्चें, बहुत थोड़ी सी, क्योंकि लाल मिर्चें मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ, मैंने जैसे कि बताया है बहुत सारी वीडियो में। और एक चम्मच भर के धनिया का पाउडर और एक चम्मच बेसन, और इसमें मैं पुदीने के पत्ते एकदम बारीक काट के डाल रही हूँ। आप धनिया भी डाल सकते हो, पुदीना भी डाल सकते हो, मैं दोनों डालती हूँ वैसे। तो डाल के अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे इसका मसाला तैयार है। आपके पास अगर फ़िश का कोई जैसे मसाला है तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यही डालती हूँ। फ़िश बाहर के मसाले से अच्छा है कि घर के मसाले आप यूज़ करें। तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें मछली अच्छे से मसाले पे मछली मछली पे जैसे मसाला मसाला लगा के, पता नहीं मुंह से क्या निकल रहा है, मसाला लगा लगा के अच्छे से इसको सब पे मैं इसी तरह से लगा लूँगी सही से। और बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है, टेस्टी बनता है। बगैर बगैर ऑयल के ही मैं बना रही हूँ मैं, तो आप भी बगैर ऑयल के भी बना सकते हैं, ऑयल भी थोड़ा बहुत डाल के बना सकते हैं, क्योंकि मछली में, ये वाली मछली में वैसे ही बहुत ज़्यादा जैसे चिकनाई होती है। तो एक तरफ रख देंगे इसको मैरिनेट होने के लिए, तब तक मैं सब्जियाँ काट लूँगी। और देखिए मैं घर वालों के लिए, जैसे आप लोग पूछते हो ना कि आप अलग बनाती हैं, तो मैं ऐसे अलग भी बना लेती हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं सबके लिए यही बनाती हूँ। देखिए सबके लिए मैं ग्रेवी वाली फ़िश करी बना ली हूँ, तो ये इनके लिए सबके लिए तैयार हो रहा है, बाकी हमारे लिए तैयार हो रहा है। तो सब्जियाँ देखिए मैंने काट ली है, शिमला मिर्च और गाजर मैंने अलग रखी है, और प्याज और गाजर, ओ प्याज और खीरा और टमाटर और ये पत्ते जो हैं ये अलग रख दिए, क्योंकि सब्जियाँ जो साइड में है वो थोड़ा सा मैं सौते करके लेती हूँ, क्योंकि मुझे कच्ची नहीं पसंद है। आप ऐसी डायरेक्ट कच्ची भी डाल के बना के सैलेड खा सकते हैं, लेकिन मैं जैसे कच्ची नहीं खा पाती हूँ तो इसको हल्का सा मैं बस तीस से चालीस सेकंड के लिए मैं सौते करती हूँ तेज़ आंच पे। तो हल्का सा मैं ऑलिव ऑयल में इसको सौते कर रही हूँ। आप चाहें तो कच्ची ले सकते हैं, आपके ऊपर है, कच्ची लेंगे तो ज़्यादा सही है, क्योंकि इसमें जो एक दो बूंद मैंने ऑयल डाला है वो भी नहीं डालना पड़ेगा आपको। तो ये मेरा तरीका है, मैं ऐसे खाती हूँ, तो वही मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, बता रही हूँ। तो मैं इसी ग्रिल पैन में ही मैं फ़िश ग्रिल करने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने इसी में कर लिया है, इसी में सब्जियों को भी सौते कर रही हूँ। ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, बस इसको तीस से चालीस सेकंड के लिए ही करना है तेज़ आंच पर। फटाफट वाली जैसे थोड़ा सा ना कच्चापन होता है वो निकल जाता है, तो वो मुझे वैसे खाने में मुझे अच्छा लगता है। आपके ऊपर है वो तो सारे। तो इसको अच्छे से कर लेंगे। देखिए बस हो गया इस इतने से टाइम में। अब ये भी सैलेड में डाल देंगे। इसमें आप चाहें तो फिर वो अभी मूली भी आने लगी है, वो भी डाल सकते हैं, आपके ऊपर है जो भी आपको डालना है सैलेड में। अब इसमें थोड़ा सा दो तीन कतरे ही नींबू के डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं। और पिंक सॉल्ट थोड़ा सा, थोड़ा सा पेपर डाल रही हूँ, जैसे काली मिर्च का पाउडर, और थोड़ा सा मैं इसमें पेपरिका पाउडर डालूँगी। पेपरिका पाउडर जैसे नुकसान नहीं करते तो आप ये वाला डाल सकते हैं। थोड़ा सा टेस्ट सैलेड का ना अच्छा हो जाता है। आपके पास नहीं है तो मत डालिए, बस काली मिर्च और नमक डाल के ही मिला लीजिए बस, और कुछ नहीं। चाहे तो इसमें जैसे अगर मैंने सब्जियों में थोड़ा सा ऑयल डाला था, तो अगर आप कच्ची सब्जियां ले रहे हैं तो इसमें एक दो चार बूंदें एक्स्ट्रा वर्जिन के ऑलिव ऑयल के डाल के मिक्स कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो सैलेड का टेस्ट उससे बहुत अच्छा हो जाता है। देखिए बस इस साइड रख देंगे, दूसरी तरफ मैं मछली को भी ग्रिल कर लूँगी। तो मैं इसको बगैर तेल की कर ली हूँ, बाद में मैं थोड़ा सा ब्रश करूँगी इस पर। अगर आप चाहें तो आप खाली जैसे बगैर ऑयल के भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा ब्रश मारती हूँ। मुझे इतनी ज़रूरत नहीं है कि एकदम मैं लेस ऑयल पे आ जाऊँ। तो आपको अगर ज़रूरत है, नहीं खाना चाहते हैं ऑयल, तो इस कर सकते हैं। देखिए मैं अच्छे से इस पर लगा दी हूँ मछलियों को। एक तरफ अब इसको आंच स्लो करके दूसरी एक तरफ पकाएंगे। कम से कम इसको पाँच से सात मिनट एक तरफ पकाइए, फिर पलट के दूसरी तरफ पकाइए। वैसे मछली बहुत जल्दी पक जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाती है। और ये वाली मछली बहुत जल्दी पक जाती है। इसी तरह से सारी पलट लेंगे, दूसरी तरफ भी पका दे, जैसे दोनों तरफ से अच्छे से अलट पलट के अच्छे से इसको पका लेंगे। कच्ची नहीं रहना चाहिए, अच्छे से ग्रिल हो जाए जब तक पकाएंगे हम। देखिए मैं इसको सरसों सरसों का ऑयल मैं जिसे ब्रश कर रही हूँ, आप जो ऑयल खाते हैं वो कर सकते हैं। सरसों के तेल में फ़िश बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी, उसका टेस्ट और अच्छा हो जाता है। तो इसलिए मैं सरसों के तेल में ही अगर ग्रेवी बना रही हूँ तब भी मैं सरसों में ही बनाती हूँ, या ग्रिल कर रही हूँ तब भी मैं सरसों में ही करती हूँ। तो इसको हल्का हल्का ब्रश करूँगी, बहुत ज़्यादा कम, आधा चम्मच भी नहीं लगता है। इसी तरह से मैंने दोनों तरफ कर लिया और ये देखिए तैयार हो गई है दोनों तरफ से। दस से बारह मिनट में बहुत अच्छे से ग्रिल हो गई है। अब इसको मैं सर्व करके आप लोग को दिखाती हूँ। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, बहुत ज़्यादा। देखिए मैं दो पीस, जैसे मैंने कहा है कि दो पीस एक जने के लिए काफ़ी है, तो मैंने सैलेड भी रख लिया है और मैं ग्रीन चटनी थोड़ी सी, क्योंकि इसके साथ ग्रीन चटनी बहुत अच्छी लगती है। ग्रीन चटनी की रेसिपी है मेरे चैनल पे, आप लोग देख लीजिएगा। वैसे लिंक नीचे डाल दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा। बहुत अच्छी होती है, खाने में भी टेस्ट आता है। जैसे ग्रिल चिकन Grill Fish के साथ बहुत अच्छी लगती है चटनी। चलिए फिर मैं आपको अगली वीडियो में मिलती हूँ। जब तक अपना ख्याल रखिए, हेल्दी खाइए। अल्लाह हाफिज़।